नमस्कार, मैं Dr. Patanjali Mishra Vardhaman Mahavir open university के स्कूल ऑफ education में Assistant Professor के रूप में कार्यरत हूँ। अभी तक इन सत्रों में हम लोगों ने Reliability निकालने के भिन्न-भिन्न तरीकों की चर्चा की। अब हम आगे बढ़ते हुए ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो कि Reliability को प्रभावित करते हैं, उनके बारे में जानने और समझने की कोशिश करेंगे, जिसमें मूल रूप से हम लोग यह जानेंगे कि कौन-कौन से ऐसे बाह्य कारक हैं जो कि Reliability को प्रभावित करते हैं और कौन-कौन से ऐसे आंतरिक कारक हैं जो कि हमारे टेस्ट की Reliability को प्रभावित करेंगे। और इसके बाद हम लोग इसी कक्षा में यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि कौन से ऐसे तरीके हमें अपनाने चाहिए जिससे कि किसी भी परीक्षण की, किसी भी टेस्ट की जो विश्वसनीयता है उसमें बढ़ोतरी हो सके। तो सबसे पहले हम लोग एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स की चर्चा करेंगे कि Reliability को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से बाह्य कारक हैं। तो सबसे पहले इसमें हम ग्रुप वेरिएबिलिटी की चर्चा करेंगे कि जब होमोजीनियस ग्रुप होता है तब क्या होता है और जब हेट्रोजीनियस ग्रुप होता है तब Reliability पे क्या असर पड़ता है। तो यदि हमारे पास होमोजीनियस ग्रुप होता है तो होमोजीनियस ग्रुप जो है सामान्यतया विश्वसनीयता कम करता है और जब हमारे पास हेट्रोजीनियस ग्रुप होता है तो Reliability हमारी ज़्यादा होती है, ज़्यादा Reliability की वैल्यू होती है। ऐसा होने का कारण क्या है, यह सहजता हमारे दिमाग में प्रश्न उठता है। तो ऐसा होने का प्रमुख कारण जो है वो ये है कि समूह में जब समता होती है, समूह जब इक्वल किस्म का होता है, तब हमारे पास डाइवर्सिटी की संभावना कम हो जाती है, जिसके कारण जो ट्रू वेरिएंस है, जो वास्तविक प्रसरण है, वो भी न्यून हो जाता है, वो भी कम हो जाता है। और वास्तविक प्रसरण के कारण ही, ट्रू वेरिएंस के कारण ही विश्वसनीयता भी कम हो जाती है। दूसरा जो बाह्य फैक्टर है जो कि Reliability को प्रभावित करता है वो है गेसिंग। जब हम टेस्ट किसी सब्जेक्ट को देते हैं तो कई बार सब्जेक्ट जो है ठीक से उन बिंदुओं को पढ़ने की बजाय, उन आइटम्स को, उन एकांशों को पढ़ने की बजाय उस पे अंदाजे से या आंख बंद करके टिक लगा देता है। और क्योंकि ये एक तरीके से अंदाजे से लगाया हुआ निशान जो है वो अंकों की त्रुटि को बढ़ा देता है, जिसके कारण त्रुटि प्रसरण जो हमारा है, जो एरर वेरिएंस है, वो इंक्रीज हो जाता है, जिसके कारण Reliability जो है वो डिक्रीज हो जाती है। तो दूसरा कारण के में हम ये बात बता सकते हैं कि गेसिंग जब करता है सब्जेक्ट, जब उसको अंदाजे पे जब किसी भी प्रश्न का किसी भी आइटम पे वो जब उत्तर देता है तो इस कारण से Reliability जो है, विश्वसनीयता जो है वो डिक्रीज़ होती है। तीसरा जो बाह्य कारक है वो एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं। अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशंस में अलग-अलग तरीके की Reliability हमें सामान्यतया मिलती है। सब्जेक्ट फ्रेंडली एनवायरनमेंट जो है वो Reliability को इंक्रीज़ कर देता है, जबकि हॉस्टाइल एनवायरनमेंट जो है वो डिक्रीज़ कर देता है Reliability को। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो सब्जेक्ट है वो अनुकूल वातावरण होने पर परीक्षण के प्रति रुचि रखता है, ध्यान से उन परीक्षणों को पढ़ता है, और यदि वातावरण अनुकूल नहीं होता है तो प्रयोज्य जो है, जो हमारा सब्जेक्ट है वो हरी करता है, और जल्दबाजी जब करता है उस समय विश्वसनीयता जो है वो घट जाती है, चूँकि त्रुटि जो प्रसरण है उसमें वृद्धि हो जाती है और इस तरीके से Reliability जो है वो कम हो जाती है। इन्वायरमेंटल कंडीशंस के बाद जो चौथा कारण है वो है इंस्टेबिलिटी ऑफ द सब्जेक्ट. कई बार सब्जेक्ट जो है वो अस्थिर चित्त से आइटम्स पे रिस्पॉन्स देता है, जिसकी वजह से Reliability प्रभावित होती है, या physical and mental illness of the subject creates instability in subject, uh, like sudden high noises, drowsiness, and anxiety and any type of illness. कई बार सब्जेक्ट जो है बीमार होता है या किसी तरीके की आवाज़ से या कोई डिस्टर्बेंसेस से या उसकी अपनी uh, कई व्यक्तिगत परेशानियां हो सकती है, तो ऐसी स्थितियों में, ऐसी परिस्थितियों में वो कंसंट्रेट नहीं हो पाता है, वो एकाग्र नहीं हो पाता है, तो इस तरीके से वो रिस्पॉन्सेस को कैजुअली देता है और Reliability प्रभावित होती है। यदि प्रयोज्य की शारीरिक और मानसिक प्रयोज्य शारीरिक और मानसिक रूप से बीमार होता है तो अस्थिरता के कारण विश्वसनीयता कम हो जाती है। ये तो चार फैक्टर्स हमारे बाह्य कारक थे, एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स जिसे इंग्लिश में हम कह सकते हैं। अब हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से ऐसे इंट्रिंसिक फैक्टर्स हैं, कौन से ऐसे आंतरिक कारक हैं जो कि किसी भी टेस्ट की Reliability को प्रभावित करते हैं। तो पहला आंतरिक कारक जो है वो लेंथ ऑफ द टेस्ट है। Increasing in numbers of items increases reliability of the test, while decreasing in numbers of items decreases reliability of the test. जब आइटम्स की संख्या हम किसी टेस्ट में ज़्यादा रखते हैं तो उसकी Reliability उच्च आने की संभावना होती है, और जब हम आइटम्स की संख्या जो है, एकांशों की संख्या कम रखते हैं तो Reliability निम्न आने की संभावना ज़्यादा रहती है। अब सहजता हमारे मन में यह प्रश्न उठता है कि ऐसा क्यों होता है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एकांशों की संख्या बढ़ने से ऐसा गुण जिसका कि जिसका हम लोग मेजरमेंट कर रहे हैं, जिसको जिसको कि मापा जाना है, को बहुत अधिक सूक्ष्मता से मापा जा सकता है। इससे प्राप्तांक बढ़ने से विश्वसनीयता भी बढ़ जाती है, और उसी प्रकार एकांशों की संख्या घटने से प्राप्तांक भी घटते हैं और विश्वसनीयता भी कम हो जाती है।
Note that when used to correct the split half reliability coefficient, the situation is more complex and this generalization does not always apply. When the two halves are not equivalent in terms of their means and standard deviations, the Spearman-Brown prophecy formula may either over or underestimate the test's actual reliability. तो इस चीज़ को भी ध्यान में हमें रखना चाहिए क्योंकि स्प्लिट हाफ मेथड्स में हम लोग टेस्ट को दो हिस्सों में बांट देते हैं और दो हिस्सों में बांट देने से दोनों हिस्सों का मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो अलग-अलग आता है, तो Reliability प्रभावित हो सकती है इन परिस्थितियों में। दूसरा जो आंतरिक कारक है वो होमोजेनिटी ऑफ आइटम्स भी है। Due to homogeneity of items, the trait which is being measured is measured more accurately, therefore reliability is increased. जब एकांशों में समरूपता होती है तो उस समरूपता के कारण प्राप्तांकों में भी अधिक निकटता आ जाती है और अधिक निकटता होने से प्राप्तांकों के मध्य सहसंबंध या कोरिलेशन जो है अधिक उच्च प्राप्त होता है, हाई कोरिलेशन प्राप्त होता है। अतः अधिक सहसंबंध का सीधा सा तात्पर्य है कि अधिक Reliability. अगला जो फैक्टर है वो तीसरा फैक्टर, इंट्रिंसिक फैक्टर जो है वो है difficulty level of items. More easy and more difficult items can not discriminate accurately because of its discrimination power of the test is decreased. जब हम लोगों के पास ज़्यादा आसान या ज़्यादा कठिन आइटम्स होते हैं तो हम डिस्क्रिमिनेशन जो है हमारे पास एक्यूरेटली हम नहीं कर सकते हैं और ऐसा नहीं कर पाने के कारण discrimination power of the test जो है वो कम हो जाता है, वो डिक्रीज हो जाता है। अधिक सरल और अधिक कठिन एकांशों के कारण परीक्षण की विभेदन शक्ति कम हो जाती है और जिससे कि विश्वसनीयता भी लो रहती है, विश्वसनीयता भी कम हो जाती है। चौथा जो फैक्टर है वो है discrimination power of items. If items of a test having discrimination power, then it increases item total test correlation and due to it test reliability is increased. जब डिस्क्रिमिनेशन पावर जो है किसी भी आइटम का ज़्यादा होता है तो ये जो है टेस्ट के बीच के सहसंबंध को, कोरिलेशन को इंक्रीज कर देता है, जिसकी वजह से Reliability जो है अधिक हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। पांचवा कारण जो है वो ऑब्जेक्टिविटी इन द स्कोर्स है। Objectivity of scores provides biased free scoring, और जब बायस्ड फ्री स्कोरिंग होगी तो जाहिर सी बात है कि Reliability जो है वो इंक्रीज हो जाती है। अब हम उन तरीकों की चर्चा करेंगे जिससे कि हम Reliability को बेहतर बना सकते हैं, Reliability को इंक्रीज कर सकते हैं। तो by increasing homogeneity in test of items, जब हम एक ही तरह की आइटम्स बनाते हैं किसी टेस्ट में तो टेस्ट की Reliability जो है, विश्वसनीयता जो है अधिक होती है। By selecting the heterogeneous group और सैंपल, जिन सैंपल्स पे या जिस न्यादर्श पे, प्रतिदर्श पे हमें उस सैंपल को एडमिनिस्टर करना है वो हेट्रोजीनियस ग्रुप यदि होगा तो वो ज़्यादा Reliability बेहतर होने की संभावना होती है। होमोजीनियस ग्रुप पे Reliability कम भी हो सकती है। By increasing numbers of item in a test, जब टेस्ट की लंबाई को हम लोग बढ़ा देते हैं तो भी Reliability जो है वो बेहतर हो जाती है। छोटा टेस्ट होता है जिसमें कम आइटम होते हैं तो उसकी Reliability कम होती है। चौथा जो तरीका है by maintaining medium difficulty level of 0.40 to 0.60, जब हम शून्य दशमलव चार शून्य और शून्य दशमलव छः शून्य के बीच डिफ़िकल्टी लेवल रखते हैं तो Reliability टेस्ट की बेहतर हो सकती है। By maximising the discrimination power of the items of the test, जब हम टेस्ट में जो आइटम्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिन आइटम्स को रखा है, उसका डिस्क्रिमिनेशन पावर यदि ठीक ठाक होगा, यदि बेहतर होगा तो Reliability या विश्वसनीयता भी बेहतर होगी। By objective scoring for the items, या आइटम्स को जब हम ऑब्जेक्टिवली स्कोर करते हैं तो भी टेस्ट की Reliability जो है बेहतर हो जाती है। धन्यवाद।